अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं सब? हाँ जी क्लास, आज हमने प्रैक्टिस exercise करनी है। ये पास्ट Continuous tense है, इसका passive voice करेंगे हम English to English. Affirmative sentences हैं। <clears throat> देखें जी, मैंने एक्टिव वॉइस सारे एक्टिव वॉइस सारे पेन से लिखे हुए हैं और passive voice सारे डोमिनेट करके लिखे हैं ताकि आपको नज़र आ जाए। ठीक है, अफर्मेटिव सेंटेंसेस हैं और ये जितने भी मार्कर के साथ लिखे हुए हैं डोमिनेट, ये सारे passive voice हैं। <clears throat> स्टार्ट करते हैं। पहला देखें, she was drinking milk, milk was being drunk by her. Second है, he was doing his duty, his duty was being done by him. Next, they were making a noise, a noise was being made by them. I was reciting the Holy Quran, the Holy Quran was being recited by me. इनको नोट डाउन करें, फिर आगे पढ़ाती हूँ। आगे देखें, they were milking the cows, the cows were being milked by them, the cows were being milked by them. You were knocking at the door, the door was being knocked at by you. देखें जी, वेरी इजी सेंटेंसेस। एक दफ़ा फॉर्मेशन अगर आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी तो आपको सेंटेंसेस करना बहुत इजी हो जाएगा। आगे देखें, the girls were singing sweet songs, sweet songs were being sung by the girls. क्या है? Sweet songs were being sung by the girls. आगे है, the dog was running after the cat, the dog was running after the cat, the dog was being run after the cat. आगे है, the boys were flying kites, kites were being flown by the boys. क्या है? Kites were being flown by the boys.
आगे है Hockey was being played by them. इसका देखें जी, ये passive voice मैंने बोल दिया, इसका एक्टिव था दे वर प्लेइंग हॉकी, ठीक है, दे वर प्लेइंग हॉकी, तो इसका पैसिव बनेगा, हॉकी ऑब्जेक्ट है, सबसे पहले आ जाएगा, सिंगुलर नाउन है, कलेक्टिव नाउन है, इसके साथ हम सिंगुलर वर्ब लगाते हैं। हॉकी वॉज बीइंग इसलिए लगाया कि इसकी फॉर्मेशन में है, Hockey was being played by them, they था, दे के साथ सब्जेक्ट चेंज किया, प्रोनाउन तो इसका देम बन गया। इनको नोट डाउन कर लें, ये प्रैक्टिस सेंटेंसेस हैं, हमने आपके लिए खुद सेलेक्ट किए होते हैं, ये आपको किसी नोटबुक या किसी की बुक में भी नहीं मिलेंगे, आपकी ग्रामर बुक में भी नहीं है, ये हमने आपकी प्रैक्टिस के लिए सेंटेंसेस खुद पिक आउट किए हैं। आप इनको देख लें, इनको नोट डाउन कर लें और अच्छा सा याद कर लें। ओके क्लास, इसके साथ आज का लेक्चर कंप्लीट हुआ। होप सो आपको समझ आ गई होगी। इसको बहुत अच्छा सा प्रैक्टिस कीजिएगा और याद भी कीजिएगा। Thank you so much.